सभी आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों का अपने all India anganwadi news channel की आज दोपहर 12 बजे की सच्ची खबरों में स्वागत है। भाइयों बहनों, आपको अवगत कराना चाहेंगे कि पचासी लाख रुपया खर्च कर दिया गया, लेकिन आंगनबाड़ी केंद्र बनकर तैयार नहीं हुए, वो अभी भी अधूरे पड़े हैं। ये मामला है 2016-17 में इसके लिए 11 आंगनबाड़ी केंद्र बनाने के लिए धन यानी पैसा जारी हुआ था, जिसमें से केवल एक ही केंद्र बना है, बाकी के 10 केंद्र अधूरे पड़े हैं और उसमें पचासी लाख रुपया भी खर्च कर दिया गया। अब सवाल ये उठता है कि 2016 से 17 के बाद कितना लंबा समय बीत गया, 2024 चल रहा है और अभी भी बीच में जिम्मेदारों ने आखिर जिम्मेदारी क्यों नहीं निभाई, जबकि निदेशालय से, विभाग से बार-बार लेटर आते ही रहते हैं आंगनबाड़ी केंद्रों को, उनके निर्माण को लेकर के, जो भी भवन अधूरे पड़े हैं उनको, उनके कार्य को आगे बढ़ाने को लेकर के, तो फिर, फिर भी इतनी बड़ी लापरवाही आखिर क्यों? तो कहीं ना कहीं इन मामलों में कहीं तो घोटाला हुआ है, जिसके चलते आने वाले नए जो अधिकारी जो जिम्मेदार रहे होंगे वो भी इनमें हाथ लगाने से कतराते नजर आए। पवन मिश्र जी का ये आर्टिकल है, मोतीगरपुर में उखड़ जो है उखड़पुर एक और पड़ता है, वहां पर जो है आधा अधूरा बना आंगनबाड़ी केंद्र का फोटो भी इसमें लगाया गया। ये मामला लापरवाही से जुड़ा हुआ है और लापरवाही के साथ साथ जब घोटाले होते हैं तो लापरवाहियां और बढ़ती हैं। आंगनबाड़ी केंद्र के निर्माण के लिए मिले करीब पचासी लाख पचास हजार रुपए जिम्मेदार डकार गए या फिर डूबने के कगार पर हैं। पैसा खत्म कर कार्यदायी संस्था के निर्माण अधूरा छोड़ दिया। ब्लॉक से लेकर जिले तक के अधिकारियों के मुंह मोड़ने से अधूरे आंगनबाड़ी केंद्र खंडहर में तब्दील होते जा रहे हैं। तो मुंह मोड़ने का भी दो मतलब निकल के आता, या तो कहीं एक स्तर से गलती हुई होगी या कुछ भी हुआ होगा, गलती की संभावनाएं है नहीं ऐसे पैसों वाले मामलों में। तो इसमें मेन मकसद यही होता है कि सबको जब हिस्सेदारी बंदर बाट पहुंच जाता है तो सब अपने अपने मुंह पर पट्टी बांध लेते हैं और फिर इन चीजों में अपनी अपनी जिम्मेदारियों को लापरवाहियों में बदलने लग जाते हैं। अन्यथा हर अधिकारी जो भी जिम्मेदार हो इस मामले में, अगर वो साफ सुथरा था तो वो कार्रवाई के लिए आगे लेटर लिखता, जांच पड़ताल करवाता और सेंटर आगे बनता। लेकिन वहीं पर ये चीजें चुप्पी साधे जब पड़ी हैं तो यही दर्शाती हैं कहीं ना कहीं इन मामलों में बंदर बांट हो चुका, जिसके चलते हर कोई अपने मुंह पर पट्टी बांधे बैठा है। और 2016 से 17 में जारी हुए धन का दुरुपयोग इतना हुआ, 2024 में भी अभी ये बनकर के तैयार नहीं हुए।
वर्ष 2016-17 में मोतिगरपुर ब्लॉक क्षेत्र में 11 आंगनबाड़ी केंद्रों का निर्माण मनरेगा, बाल विकास विभाग और पंचायत राज विभाग की संयुक्त धनराशि से करने की स्वीकृति मिली थी। योजना के तहत मनरेगा से चार लाख छियालीस हजार रुपए, बाल विकास विभाग से दो लाख रुपए और पंचायत राज विभाग से एक लाख छह हजार रुपए एक आंगनबाड़ी केंद्र के निर्माण के लिए मंजूर हुए थे। दस आंगनबाड़ी केंद्रों के निर्माण की जिम्मेदारी क्षेत्र पंचायत तथा ग्राम पंचायत मलिकपुर बखरा में आंगनबाड़ी केंद्र के निर्माण की जिम्मेदारी आरईएस विभाग को दी गई थी। निर्माण के दौरान ही क्षेत्र पंचायत के कई आंगनबाड़ी केंद्रों की छत पड़े बिना ही पूरी धनराशि खत्म कर दी। ब्लॉक के अधिकारियों और कर्मचारियों ने 11 आंगनबाड़ी केंद्रों के लिए स्वीकृत करीब पचासी लाख पचास हजार रुपया खर्च कर दिए, लेकिन निर्माण मैधन ग्राम पंचायत में स्थित आंगनबाड़ी केंद्र का जो है जो है केवल पूरा हो सका। शेष ग्राम पंचायतों के आंगनबाड़ी केंद्रों का निर्माण अधूरा छोड़ दिया गया। इसमें आंगनबाड़ी केंद्र जो है हमजाबाद और उधड़पुर, भटपुरा और आपका भादिला, खानीपुर ऐसे हैं जिन पर छत तक नहीं पड़ी है। प्लास्टर, खिड़की, फर्श और फिनिशिंग का काम किसी में नहीं हुआ। आंगनबाड़ी केंद्रों के निर्माण की स्वीकृति पूरी धनराशि खर्च करने के बाद कार्यदायी संस्था ने अधूरे कार्य को ठंडे बस्ते में डाल दिया और जिले के अधिकारियों ने भी इस तरह से मुंह मोड़ लिया है कि यहां तक कि अधूरे निर्माण को लेकर बैठकों के दौरान होने वाली समीक्षा तक में प्रकरण नहीं उठा और ना ही किसी के खिलाफ कोई कार्रवाई हुई। करीब सात वर्ष से प्रकरण ठंडे बस्ते में चले जाने से अधिकांश निर्माणाधीन आंगनबाड़ी केंद्र के भवन झाड़ जो है झखाड़ में गिर गए हैं और उनमें बड़ी बड़ी झाड़ियां और पेड़ तक उगाए हैं। केंद्र के अधूरे भवन जंगली जानवरों का बसेरा बन गए हैं। प्रभारी खंड विकास अधिकारी निशा तिवारी का कहना है कि उन्हें प्रकरण की जानकारी नहीं है, जानकारी के बाद ही वह कुछ कह पाएंगी। इस तरह से यहाँ पर जिम्मेदार अपने अपने मुंह को मोड़ रहे हैं और मामले को दबा करके हर कोई जिम्मेदार बैठा हुआ है, वरना <coughs> इतनी बड़ी रकम आखिर बर्बाद हो रही है, क्योंकि इतना पैसा लग गया 2016 से 17 में जब पैसा खर्च हुआ उस टाइम पर पैसे की कीमत और अब टाइम पर पैसे की कीमत धीरे धीरे वही पैसा डबल हो जाता। अब इतने धन का दुरुपयोग कौन डकार गया, कहाँ कहाँ बंदर बांट हुआ, क्या हुआ क्या नहीं हुआ, कोई भी जिम्मेदारी लेने को तैयार नहीं, सबके सब चुप्पी साधे बैठे हैं। अब ऐसे में आंगनबाड़ी सेंटर के बच्चे और आंगनबाड़ी कार्यकर्तियां अपने सेंटर को लेकर के जो है विभाग, सरकार और जो है सबका मुंह ताक रही हैं कि उनको उनके बच्चों को छत मिल जाए, लेकिन छत कहां से मिल जाए जब जिम्मेदार जो है इस तरह से काम कर रहे हैं। जिला कार्यक्रम अधिकारी हरदोई जिन्होंने रजनीश चौधरी हैं, तीन तारीख को उन्होंने एक लेटर जारी किया है।
सीडीपीओ और प्रभारी सीडीपीओ के लिए, जिसमें आंगनबाड़ी कार्यकर्ती बहनों लिखा गया है कि आंगनबाड़ी केंद्रों पर कार्यकर्ती का प्रभार एवं वजन ऊंचाई के संबंध में। तो आइए इसको और विस्तार से देखते हैं कि क्या संदेश है। दो जनवरी को जिलाधिकारी महोदय की अध्यक्षता में संपन्न जिला पोषण समिति की बैठक में वजन ऊंचाई की फीडिंग जिलाधिकारी महोदय द्वारा असंतोषजनक पाई गई। तत्क्रम में निर्देश किया गया कि समस्त आंगनबाड़ी केंद्र पर माह के प्रथम मंगलवार को पूर्व निर्धारित वजन दिवस के बाद भी यदि लाभार्थी वजन लंबाई की फीडिंग से बच जाते हैं तो बुधवार और गुरुवार को वजन लंबाई की शत प्रतिशत पूर्ण किए जाएं। साथ ही यदि किसी कार्यकर्ती को एक से अधिक केंद्रों का प्रभार दिया गया तो उसे तत्काल समाप्त कर अन्य कार्यकर्ती को हस्तगत किया जाए। शीर्ष प्राथमिकता पर कार्यकर्ती को उसी ग्राम पंचायत के केंद्र का ही प्रभार दिया जाए। यदि ग्राम पंचायत से बाहर की कार्यकर्ती को प्रभार दिया जाना मजबूरी है तो प्रस्ताव अधोहस्ताक्षरी को भी प्रेषित करके अनुमोदन प्राप्त किया जाए। प्रभार जो है प्राप्त केंद्रों पर सप्ताह के मंगलवार और गुरुवार और विचंडी टीकाकरण के निर्धारित दिवस में कार्यकर्ती द्वारा संचालन सुनिश्चित किया जाए। उक्त कार्यक्रम का अंकन आंगनबाड़ी केंद्र के सूचना पट पर भी स्पष्ट होना चाहिए। ये सब बातें लिखी गई हैं कि यहाँ पर अगर जो है एक से अधिक केंद्रों का जिसको प्रभार मिला हो तो उसको हटाओ, एक से ज़्यादा केंद्रों का प्रभार किसी को ना सौंपा जाए, ये भी बोल दिया गया। वही मेरे सामने ऐसे कई जो जो है जनपदों में तथ्य सामने आए हैं जिनमें एक एक कार्यकर्ता को कई कई केंद्रों के भार दिए गए हैं। अब इसमें चलता है पूरा खेल, एक तो चलता है राशन टीएचआर का खेल और दूसरा अन्य तरह से भी खेल चलते हैं। इसी तरह से कई कई लोग जो है सेंटर का चार्ज लेने के लिए भी लालायित होते हैं, लेकिन वहीं पर कुछ बहनें ऐसी भी हैं जो मजबूरन जिनको सेंटर के चार्ज थमाए जाते हैं वो कार्य नहीं कर पाती, उससे उनके सेंटर की गुणवत्ता और काम करने में परेशानियां होती हैं। लेकिन फिर भी तरह तरह से लोग मिलेंगे, तरह तरह से उनके जो वो नीतियां होती हैं जिनके आधार पर वो चीज़ें कर रहे हैं वो भी देखने को मिलती हैं। खैर जो भी हो, नियम तो यही है कि एक से अधिक जो है सेंटरों के चार्ज एक ही को ना दिए जाएं और इन चीज़ों का ध्यान रखा जाए। साथ ही रामवती जी हैं, आगरा से आती हैं। जिला निर्वाचन अधिकारी आगरा के अनूप कुमार, जिनका उनतीस दिसंबर का एक लेटर है, एक एक दो हज़ार चौबीस के आधार पर विधानसभा निर्वाचक क्षेत्र की निर्वाचक नामावली का विशेष संक्षिप्त पुनरीक्षण दिनांक 12 जनवरी तक अवकाश स्वीकृत न किए जाने के संबंध में, तो अवकाश नहीं मिलेगा। जो भी निर्वाचन वाले कामों से जुड़े हैं वो अपना काम करते रहें। इनमें आंगनबाड़ी कार्यकर्ता बहनों का भी नाम दिया है, अध्यापक हैं, बूथ लेवल ऑफिसर हैं, हर किसी का नाम दिखाई दे रहा।
आगे चलते हैं और जानकारियां बताते हैं। उषा देवी हैं, फतेहपुर से आती हैं। डीपीओ फतेहपुर के साहब यादव, इनका एक ये लेटर है चार तारीख का। यह लेटर कुछ अलग है। आंगनबाड़ी केंद्र तीन से छः वर्ष के बच्चों को वितरित मॉर्निंग स्नैक्स व हार्ट कुक्ड मील की फीडिंग पोषण ट्रैकर पर किए जाने के संबंध में है। तो जैसा कि आप जानते हैं, मॉर्निंग स्नैक्स में तो कुछ सुबह नाश्ता वास्ता तो मिलता नहीं है बच्चों को, मिलता है जो वो तो टीएचआर स्वरूप मिलता है, और टीएचआर भी फीड तीन से छः वर्ष के बच्चों का कॉलम के हिसाब से होता ही है अलग। तो जब वो हो जाता है तो फिर मॉर्निंग स्नैक्स में क्या भरा जाए। तो इस तरह से बहनों को तो खैर समझ से ये चीज़ें परे हैं, लेकिन विभाग क्या कह रहा है जरा सुनिए। निदेशालय पत्र संख्या तेरह छियानवे, एक जनवरी का लेटर, चैनल पर वो लेटर भी पूरा दिखा चुके हैं निदेशालय का। तीन से छः वर्ष के बच्चों को टीएचआर के रूप में वितरित पुष्टाहार की फीडिंग पोषण ट्रैकर में उपलब्ध मॉर्निंग स्नैक्स व हार्ड कुक्ड मील की फीडिंग एचसीएम फील्ड में प्रतिदिन फीड कराए जाने के निर्देश हैं। यानी इसमें क्या कहा गया कि तीन से छः वर्ष के बच्चों को जो टीएचआर दिया जाता है उसकी फीडिंग मॉर्निंग स्नैक्स में कराओ, तो फिर क्या टीएचआर वाले में ना कराएं, इसके बारे में विभाग नहीं लिखा। तो टीएचआर में भी करें, मॉर्निंग स्नैक्स में भी करें, तो ऐसा यहां पर जो है समझ में कुछ कुछ आ रहा है। अतः आपको निर्देश किया जाता है कि आंगनबाड़ी केंद्र पर तीन से छह वर्ष के बच्चों को टीएचआर के रूप में उपलब्ध कराए जा रहे पुष्टाहार की फीडिंग पोषण ट्रैकर में उपलब्ध मॉर्निंग स्नैक्स और हार्ट कुक्ड मील की फीडिंग एचसीएम फील्ड इनमें पर, पर डे कराई जाए। उक्त कार्य अत्यंत महत्वपूर्ण है। उक्त के संबंध में आपको निर्देश किया जाता है कि कार्यकर्ती को विस्तृत दिशा निर्देश देते हुए पोषण ट्रैकर पर शत प्रतिशत फीडिंग करना सुनिश्चित करे। इस तरह से मैटर आया। मैंने दिखाया था, बताया भी था कि एक जनवरी से निदेशालय चाह रहा है कि इन चीज़ों की फीडिंग समय से हो, मॉर्निंग स्नैक्स, एचसीएम ये दोनों कॉलम भरे जाएं, यानी डेली का डेली इनमें चढ़ाया जाए। अब ये तीन से छः वर्ष वाले बच्चों को ही मॉर्निंग स्नैक्स उसमें भरा जाएगा, क्योंकि वही पढ़ने आते हैं और उन्हीं के लिए ये चीज़ें हैं। हंसा जी हैं हाथरस से, उन्होंने अपने वहाँ से एक ये मामला भेजा है। ये दरअसल थोड़ा सबके लिए काम आ सकती है जानकारी। चार जनवरी का ये खबर होगा, इंडियन पंच में प्रकाशित हुआ होगा। गिरिडीह का मामला है। स्टेट बैंक में हजार रुपये तक के रुपए के जो सिक्के हैं वो कराए जा सकते हैं जमा। तो मामला कुछ ऐसा है, अगर किसी के पास सिक्के विक्के हैं, बैंक में जमा नहीं कर रहे हैं, तो उसको लेकर के, के आप जानकारी देख सकते हैं। आरटीआई कार्यकर्ता सुनील खंडेलवाल की पहल के बाद हुआ है निराकरण, और भारतीय स्टेट बैंक के शाखा प्रबंधक की ओर से सूचित किया गया है कि सिक्कों को लेने में कोई भी परेशानी नहीं है। एक हज़ार रुपया मूल्य तक के सिक्के चाहे तो ग्राहक अपने खाते में जमा कर सकते हैं अथवा हजार रुपया मूल्य तक के सिक्के को नोट में परिवर्तित भी कर सकते हैं। इससे आम आम आदमी को बहुत ही राहत मिलेगी। इस तरह से चीज़ें यहाँ पर देखने को मिली।
तो जैसा कुछ होगा आप लोगों को अगर ये काम का लगता है तो अच्छी बात है। मुख्य विकास अधिकारी जो बांदा के हैं, एक तारीख का उनका लेटर है वेद प्रकाश मौर्य का। इसमें उन्होंने लिखा था कि जिलाधिकारी महोदय के आदेश में एक जनवरी के क्रम में विकसित भारत संकल्प यात्रा के अनुसार लगाए गए कार्यक्रम में निम्नलिखित अधिकारी और विभाग का अपने कार्यक्रमों में संबंधित स्टॉल लगाया जाना था। जैसे कि इसमें अगर देखा जाए तो हर एक का, जैसे अग्रणी बैंक अधिकारी, चिकित्सा अधिकारी, कार्यक्रम अधिकारी, कृषि अधिकारी, पूर्ति अधिकारी, समाज कल्याण अधिकारी, बेसिक शिक्षा अधिकारी, सबका था। ग्राम्य विकास वाले सहायक निबंधकार अधिकारी, सबका अपना अपना था, तो सब अपने लगाए होंगे। दो तारीख का कार्यक्रम था जो कि पहले ही सब ये मनाया जा चुका है। ऐसे छोटी देवी हैं बांदा से, उन्होंने भी अपने वहाँ बांदा से भी ये जानकारी भेजी थी। तो आज के इस वीडियो को दोस्तों हम यहीं तक रखते हैं, अगले वीडियो में आपको फिर मिलते।